हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल knowledge TV पर। आप लोगों के लिए मैं अच्छे अच्छे ड्राइंग के प्रैक्टिस सेट्स लाता हूं। देखिए, ये ड्राइंग के प्रैक्टिस सेट्स बार बार लाने का रीजन क्या है, इनमें मैं हर ड्राइंग में कोई छोटे से छोटे ऐसे ऐसे टर्म्स होते हैं उनको मैं बताता हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, किसी को section views में प्रॉब्लम है, किसी को एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में प्रॉब्लम है, किसी को लाइंस का नहीं पता है। तो मैं जब ये प्रैक्टिस सेट्स लाता हूँ ना, तो इनमें आप लोगों को बताता रहता हूँ, तो उनसे क्या है कि एक एक क्लियर आपको एक एक जो चीजें हैं वो क्लियर होती चली जाती हैं। ठीक है, आप लोगों के लिए ये सब मैं अपनी तरफ से हमेशा बेस्ट बताने का कोशिश करता हूं। अगर आप लोगों को अच्छा लगे प्लीज लाइक और कमेंट करिएगा। तो दोस्तों, इस ड्राइंग के बारे में आपको बता देता हूं मैं क्या क्या इस ड्राइंग में हमको है। यहाँ पे आप देख लीजिए, ये इसका थ्री डी मॉडल है, थ्री डी मॉडल है, आइसोमेट्रिक है। अब जो आप देखेंगे जो प्रोजेक्शन के टाइप होते हैं, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में हमारे पास ये होते हैं कौन से, आइसोमेट्रिक, डायमेट्रिक एंड ट्राइमेट्रिक, तीन तरह के होते हैं। आइसोमेट्रिक है, इसके जो तीनों एक्सिस हैं एक्स वाई एंड जेड, तीनों एक्सिस में जो इसका स्केल है वो बराबर होता है। ड्राइंग स्केल तीनों एक्सिस में बराबर में बनती है, इसलिए ये आइसोमेट्रिक है। डायमेट्रिक में दो एक्सिस में होता है, ट्राइमेट्रिक में तीनों एक्सिस में अलग-अलग जो स्केल यूज होता है। वो चीजें आपको कभी फिर डिटेल में बताऊंगा मैं, ठीक है। अभी यहाँ पे इसका जो थ्री डी मॉडल है उसको प्रॉपरली आप लोग देख लीजिए क्या क्या हमको दे रखा है। एक रेक्टेंगल शेप है, आयताकार देख लीजिए, यहाँ पे एक इसका बाउंड्री जो है वो आयताकार है, उसमें चार होल बने हुए हैं यहाँ पे, उसमें एक ये डायमीटर, एक ये बॉस बना हुआ है, एक ये डायमीटर इस पे उभरा हुआ बॉस बना हुआ है, एक इसके अंदर आर पार होल है, ये है, ठीक है। इस ड्राइंग में आप वैसे सीखने वाले क्या क्या है, section views का आपको प्रॉपरली पता चलेगा कौन सी लाइन क्या होती है। यहाँ पे आपको थोड़ा लाइन के बारे में बता देता हूँ। ये जो मोटी लाइन है, इस मोटी लाइन को बोलते हैं विजिबल लाइन। जो लाइन हमको किसी व्यू में प्रॉपरली दिख रही है, जैसे मैं इस पेन को देख रहा हूँ, मुझे इस पेन की बाउंड्री प्रॉपर दिख रही है, क्लियर दिख रही है इस साइड से, तो वो क्या होगी, विजिबल एरिया होगा, दिखने वाला एरिया होगा। तो उसको किससे शो करेंगे, विजिबल लाइन से शो करेंगे। ये जो आउटर जो थिक लाइन है, मोटी लाइन है, ये कौन सी विजिबल लाइन है। यहाँ पे ये जो एरो के साथ में जो लाइन है ये है डायमेंशन लाइन। जो बिना एरो की लाइन यहाँ से और यहाँ तक जो है, यहाँ से यहाँ तक की जो लाइन है, कहाँ से कहाँ तक की आपको बताता हूँ। यहाँ से ये देखिए, ये वाली जो लाइन है, यहाँ से डायमेंशन लाइन तक जो लाइन जा रही है, इसको बोलते हैं एक्सटेंशन लाइन, ठीक है। कौन सी लाइन बोलते हैं, एक्सटेंशन लाइन। ये जो लाइन यहाँ पे ये काट रखा है, देखिए यहाँ पे ए और ए दे रखा है, ये साथ में एरो हेड्स, ये जो तीर हैं इनको एरो हेड्स बोलते हैं। ये ए ए काटा है, ये चैन थिन लाइन है, यहाँ पे देखेंगे आप एक बड़ा डैश, एक छोटा डैश, बड़ा डैश, छोटा डैश, इस तरह की लाइन है। इस लाइन को कौन सी बोलते हैं, cutting plane line. Cutting plane line है, ये section को काट करके दिखाने के काम में आती है। cutting plane line से काटा इसने, और यहाँ पे आप देखेंगे ये जो लाइन है ना, इनको कौन सी लाइन बोलते हैं, section लाइन। इनको हैचिंग भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हैचिंग भी बोलते हैं। जहां पे आपको section लाइन दिख जाए समझ जाओ हमको पार्ट काट करके दिखाया हुआ है, ठीक है।
और कौन सी लाइन बच गई इसमें? ये बीचों बीच देख रहे हैं आप होल के, ये सेंटर लाइन है, इन होल के भी बीचों बीच इनकी सेंटर लाइन है। इस तरह की ये सारी लाइन्स हो गई, ठीक है जी। इसका जो मेन व्यू है उसको देख लेते हैं। ये किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में ड्राइंग पता है आपको? ये अभी इस सिंबल, ये व्यू देख के भी आपको पता चल जाएगा कि किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में। ये जो है भाई, ये है फर्स्ट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन। कौन सा फर्स्ट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है? कैसे पता चला? यहाँ पे ये जो सेक्शन लाइन कट की है, सेक्शन लाइन किस तरह से कट की है पहले वो आपको बता देता हूँ। यहाँ से देखिए बीचों बीच से इसने ऐसे करके ऐसे दो टुकड़े कर दिए इस पार्ट के। मैं एक आरी लेके यहाँ से इस पार्ट के दो टुकड़े कर देता हूँ, कर दिए। उसके बाद ये एरो हेड्स, ये क्या बोल रहे हैं, दो टुकड़े करके मेरे को दो टुकड़े हो जाएंगे, उनमें ये ऊपर वाला हिस्सा देखना। मैंने इसके दो टुकड़े कर दिए, एक ये हो गया एक नंबर, ये दो नंबर। अब मैं ऐसे एरो हेड्स मैंने दे रखे हैं, तो मतलब ये जो नीचे वाला टुकड़ा है ना, इसको मुझे नहीं देखना है, ये ऊपर वाला है इसको मुझे देखना है। नीचे वाले को हटा के फेंक दो, फेंक दिया। अब बचा हुआ हिस्सा उसको हम देखेंगे तो किस तरह का हमें दिखाई देगा। अब आप खुद इमेजिन कीजिए, जब ये यहां से बीचों बीच से ऐसे कट जाएगा तो क्या क्या आपको दिखाई देगा, किस तरह से दिखाई देगा। आपको नीचे की साइड से यहां से देख रहे हो, मतलब काट करके, और यहां से आप देख रहे हो। अब मैं इसको दिखाने के लिए टू डी में क्या करूंगा, ऐसे कर दूंगा, ये यहां से कटा, उसको कटा के ऐसे मैंने दिखा दिया। मतलब या यहाँ तो आप क्या कर रहे हैं, नीचे से देख रहे हैं। अब आपको सीधा करके देखना हो अपने पार्ट को, मैंने नीचे से देख रहा हूँ, उसको सीधा करके देखना हो, मैं ऐसे करके सामने देख सकता हूँ। बस ये समझिए, इसको पकड़ के मैंने ऐसे कर दिया है, यहाँ दिखा दिया टू डी में, यही है। क्या क्या दिख रहा है, सबसे छोटा वाला होल, जब इसको बीच बीच से काटा था ये वाला होल दिख रहा है आपको, उससे बड़ा होल ये वाली बाउंड्री, ये देखो ये वाली बाउंड्री है, उससे बड़ी बाउंड्री ये बड़ा एक डायमीटर है, ये बड़ा वाला डायमीटर है, उसके ऊपर फिर ये चौकोर हिस्सा है, ये इसकी आउटर बाउंड्री आ गई। समझ आया किस तरह से कटा हुआ पार्ट हमको दिखता है। अब ये तिरछी लाइनें दिख जाती है, मतलब ये काट करके दिखा रखा है, ये सेक्शन व्यू कर रखा है। ये चीजें आपको क्लियर हुई किस तरह से सेक्शन व्यू हमको दिखाते हैं। अब इसका नाम भी दे दिया सेक्शन ए ए, यहाँ पे भी लिख रखा है सेक्शन ए ए, ठीक है। साथ में उसका स्केल दे देते हैं कि भाई ये इतना स्केल है। स्केल के बारे में मैंने बता भी रखा है। अगर आपको स्केल दे रखा है वन रेशियो वन, तो ऐसे समझ लीजिए कि अगर एक एम एम है तो आप वर्नियर से चेक करेंगे तो वो भी एक एम एम, जैसे ये पंद्रह दे रखा है तो अगर वन रेशियो वन के स्केल में बना है तो आप वर्नियर से आप चेक करेंगे ना प्रॉपरली तो ये भी आपको कितना मिलेगा, पंद्रह ही मिलेगा। क्लियर है ये चीज आपको सेक्शन भी, ठीक है। सेक्शन कट हो गया क्लियर। अब इसका side view, right side view है या लेफ्ट साइड व्यू है, कैसे पता चलेगा? जैसा कि मैंने अभी आपको बताया फर्स्ट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन की क्या खासियत होती है भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनता है। और अगर इधर व्यूअर है, जैसे इस पे एग्जांपल ले लेते हैं, आप इधर से देख रहे हो, यहाँ पे व्यूअर है, ये व्यूअर है, इधर से देख रहा है, ठीक है जी। अब ये यहाँ से काट करके दिखा रहा है, ये क्या हुआ आपका ऑब्जेक्ट, ये पार्ट हुआ, यही तो पार्ट है ना, ये आपका ऑब्जेक्ट है। इस ऑब्जेक्ट का प्रोजेक्शन बना ऊपर की साइड, यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये आपका प्रोजेक्शन हो गया। व्यूअर देख रहा है, बीच में ऑब्जेक्ट आ रहा है, पीछे जाके प्रोजेक्शन बन रहा है। चार क्वाड्रेंट होते हैं, यहाँ पे इस तरह से इसमें कंडीशन रहती है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनता है, यहाँ पे आपका जॉब है, ऑब्जेक्ट है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, इधर से व्यूअर देखता है, इधर से व्यूअर देखता है, ये प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन रहता है, ये वाई वाई प्लेन है, प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन इस साइड रहता है, ये इस पे बनता है। जब ऑब्जेक्ट बीच में आता है, प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन और व्यूअर के दोनों के बीच में अगर आपका ऑब्जेक्ट आता है तो कौन सा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होता है, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन। क्लियर है? तो उसमें क्या होगा, अब देखिए आप इधर से इसका फ्रंट भी देख रहे हैं, इसके पीछे बनेगा, टॉप में देखूंगा ऊपर से देखूंगा इसके नीचे बनेगा, नीचे से देखूंगा तो ऊपर इसका प्रोजेक्शन बनेगा, राइट साइड से देखूंगा तो लेफ्ट में बनेगा, लेफ्ट साइड से देखूंगा तो राइट में बनेगा। मतलब इसमें क्या है कि जो आपका प्रोजेक्शन बनता है वो उल्टा हो जाता है, जो साइड है वो चेंज हो जाती है। ठीक है, इतनी चीजें आपको क्लियर हो गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे मैं आपको लोग बताता हूं कि किस तरह से यहाँ पे ये अब हमें किस साइड का व्यू है, ये लेफ्ट साइड का व्यू हमको राइट में दिखा रखा है, मतलब इधर से आप देखेंगे तो इसका किस तरह से दिखेगा वो हमको यहाँ पे दिख रहा है। एक चीज और, यहाँ पे डॉटेड लाइन जो दे रखी है, ये जो डॉटेड लाइन है, इन लाइन को बोलते हैं हिडन लाइन। कौन सी लाइन बोलते हैं भाई? हिडन लाइन। ये चीज जो हमें छुपा हुआ जो हिस्सा होता है ड्राइंग में दिख नहीं रहा होता है, जो इस व्यू में हमें नहीं दिखाई दे रहा होता है, उसके लिए यूज होती है। जैसे कि नाम से पता चल रहा है हिडन लाइन मतलब हिडन जो हिस्सा है, जो छिपा हुआ हिस्सा है, उसको यहाँ पे शो करने के ये चीज काम में आती है, हिडन लाइंस। ठीक है, पहले इसकी डायमेंशंस बता देता हूं, फिर आपका सेक्शन व्यू, फिर ये। सबसे पहले ये देख लीजिए, ये जो रेक्टेंगल हमको दे रखा है इसकी डायमेंशन है 130। किसकी? ये वाली आप देखेंगे कितनी है 130। कहां से लेके यहां से लेके यहां तक की जो डायमेंशन है कितनी है भाई 130। हमको दे रखा है कहां पे, यहाँ पे दे दिया। ठीक है जी। अब ये इधर से इधर ये कितनी है 130, ये भी भाई 130 है। तो ये कैसा है, वर्गाकार है, लंबाई और चौड़ाई दोनों के दोनों बराबर हैं, तो ये स्क्वायर है। इसको रेक्टेंगल नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे स्क्वायर है, मतलब इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों के दोनों बराबर है, तो वर्ग हुआ। ठीक है जी, 130 बाई 130 का तो ये बना हुआ है वर्ग। ठीक है, और क्या कर रहा है, ये जो होल है भाई, ये जो होल है, इन होल का जो ये सेंटर है, ये सेंटर है, सेंटर के लेके इसके सेंटर की जो बीच की डिस्टेंस है वो है 102। इस होल के, इस होल के यहाँ से यहाँ जो होल के बीच की डिस्टेंस है ये कितनी है? 102 हमको दे रखी है, ठीक है जी। इस साइड में भी जब इधर भी 102 है, इधर भी 102 है। अब ये इस साइड में ये होल की यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है सेंटर टू सेंटर है, वो भी 102 है। कितनी है? 102। क्लियर है? होल टू होल, होल के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमको दे रखी है। ये चीजें हमको क्लियर है। अब इसको क्या बोल रहा है? होल की पोजीशन बोल रहा है। यहाँ से देखिए, ये जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री से इस होल का जो सेंटर है वो कितना दे रखा है? चौदह एम एम हमको दे रखा है, ठीक है जी। इसका डायमीटर दे रखा है। ये जो लाइन होती है, इस लाइन को बोलते हैं लीडर लाइन। ये लीडर लाइन से यहाँ पे फाई का सिंबल दे रखा है। इस तरह का जो सिंबल होता है इसको फाई बोलते हैं। फाई का सिंबल जहां भी आ जाता है समझ जाओ डायमीटर की बात कर रहा है, व्यास की बात कर रहा है। अब ये जो होल है इसका जो डायमीटर है वो कितना दे रखा है? चौदह एम एम। क्लियर है? अभी मैंने आपको बताया कि ये पार्ट काट करके दिखा रखा है। यहाँ से इन्होंने काटा, काट करके देख के मैंने यहाँ पे देखा तो वहां पे हमको डिटेल मिलेगी इनकी। क्या क्या दे रखा है। बीच वाला जो होल है, जो होल बीच में है आर पार, ये देखिए व्हाइट। अब हाँ, इसके बारे में ये और बता देता हूँ आपको। आरी लेके मैंने इसको काटा, आरी लेके मैं इसको काटूंगा, दो टुकड़े मैंने किया। जहां जहां पे मेरी आरी जो है, जो मेरी ब्लेड है, मटेरियल को टच करके जाएगी, वहां पे आपको इस तरह की लाइनें दिखेंगी, ठीक है। और जहां पे मटेरियल को टच नहीं करेगी वहां पे ऐसा बिल्कुल होलो हिस्सा दिखेगा, खोखला दिखेगा, व्हाइट दिखेगा। किस तरह से? अब ये बीच में ये होल है, पूरा पूरा आर पार है। जब आरी लेके काटूंगा, जहां पे मटेरियल है वहां पे देखिए, यहाँ यहाँ मेरी आरी टच करके जा रही है, मतलब यहाँ पे मटेरियल है, बीच में ये व्हाइट है, मतलब यहाँ पे खोखला है। तो इससे हमें पता चल रहा है कि ये जो होल है ना, ये वाला अंदर वाला, ये आर पार है। थ्री डी व्यू आपको नहीं भी दिया हो, टू डी को देख के भी आपको पता चलेगा कि हाँ ये होल आर पार है, क्योंकि सेक्शन व्यू में हमको यहाँ पे दिखा रखा है कि यहाँ पे मटेरियल है ही नहीं, आरी जो है ब्लेड को टच करके नहीं गई, वो थोड़ा ऐसे साइड में है, होलो है, ठीक है। यहाँ पे मटेरियल है, तो इससे हमें पता चला डाया चालीस का होल आर पार है, पता चल गया भाई, ठीक है। और क्या दे रखा हमको, इसकी टोटल हाइट इक्यावन पॉइंट दो, ऐसे जो हाइट है इसकी, यहाँ से लेके और यहाँ तक की जो हाइट है वो है इक्यावन पॉइंट दो, ठीक है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, आगे इक्यावन पॉइंट दो हमको दे दी। ये वाली जो हाइट देख रहे हैं ये हमको दे रखी है छत्तीस, कितनी दे रखी है? थर्टी सिक्स। कहां से कहां तक की? ये वाला हिस्सा, ये देखिए, ये वाला हिस्से से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो दे रखी है हमको थर्टी सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट, ये लास्ट वाला जो स्टेप बचा है ये पंद्रह एम एम है। लास्ट वाला स्टेप कितना? पंद्रह एम एम। ये जो थिकनेस है इसकी, जो प्लेट है ना, जो स्क्वायर प्लेट है वो कितने एम एम मोटाई की है? पंद्रह एम एम मोटाई की है। क्लियर है? ये क्लियर, ये क्लियर। अब हमको यहाँ पे क्या क्या दे रखा है? यहाँ पे दे रखा है, देखो डायमीटर दे रखा है, अंदर वाला होल है उसका डायमीटर में पता चल गया, ये आर पार है, ये चालीस का है, ठीक है जी। उसके बाहर ये जो बन रहा है गोला, ये वाला कितने का है? पचपन का, डाया पचपन, यहाँ लिख रखा है डाया छप्पन, कितने का? डाया फिफ्टी सिक्स, डाया छप्पन का है भाई। ये वाला डायमीटर तो छप्पन है, उससे बड़ा वाला ये डायमीटर, ये वाला डायमीटर कितना है भाई? ये वाला डायमीटर है, यहाँ पे देख सकते हैं सौ, डाया हंड्रेड। अब ये राइट साइड का व्यू है भाई, आप साइड से देखेंगे, इस साइड से ऐसे खड़े होकर देखेंगे तो इस तरह का ही दिखेगा ना आपको। ये डाउन, ये वाला, ये बड़ा वाला, ये कितना है? हंड्रेड है। इसी तरह से ये आपकी प्लेट दिखेगी लास्ट में, ये साइड व्यू है, लेफ़्ट साइड व्यू है, फ़र्स्ट एंगल ऑफ़ प्रोजेक्शन में हमारी ये ड्राइंग है, ठीक है। ओके, यहाँ तक का क्लियर है। हाँ, अब देखिए, अब जब आप साइड से देखेंगे, इसको काट करके नहीं दिखा रखा मैंने, साइड से देखेंगे ये चीजें तो आपको दिख गई बाहर वाली, बाहर वाली जो चीजें हमको दिख रही है क्लियर, वो तो विजिबल लाइन से शो कर दिया, मोटी लाइन से शो कर दिया, ये विजिबल लाइन है, है ना। और इसके जो बीच बीच होल है, ये वाला होल है, ये आर पार है, ये हिडन लाइन से शो कर दिया। देखिए यहाँ सेक्शन और हिडन दोनों चीजें दे रखी है, तो आपको क्लियर होगा कि कहाँ सेक्शन लाइन यूज करके हिडन लाइंस को एलिमिनेट हम कर सकते हैं। अब वैसे इसकी जरूरत नहीं थी, जैसे आपको यहाँ पता चल गया कि भाई 40 का होल है वो आर पार है, हमको पता चल गया। यहाँ मान लो सेक्शन व्यू नहीं देख के सिर्फ ये व्यू देता तो उसमें हमको इस तरह से दिखाता। ये हिडन लाइन आप देखते हैं, हिडन लाइन से आपको पता चलता है कि हाँ इसके बीच में एक ऑब्जेक्ट है, वो यहाँ दे रखा है, ये डायमीटर दे रखा है, ये वाला डायमीटर वो कितना है 40 का है, और ये आर पार है, ये डॉटेड दे रखी है, मतलब ये 40 का जो डायमीटर है ये आर पार बन रहा है, ये होल है। हिडन लाइन से हमको क्लियर हुआ। इधर से देखेंगे तो अंदर वाला हिस्सा दिखेगा नहीं, सेम वैसे ये होल साइड से हमको दिखेंगे नहीं, इधर से आप देखेंगे तो होल नहीं दिखेंगे ना, तो यहाँ पे ये हिडन लाइन से शो कर दिया, ये वाला होल और ये वाला होल। इधर से देखेंगे तो हिडन लाइन से ये दोनों होल है, इधर से देखेंगे तो वो उनके बिल्कुल सीध में उसके पीछे हो जाएँगे, इस तरह से दिखेगा। तो उन होल को यहाँ दिखा रखा है, हिडन लाइन क्लियर हुई। जो इस, इस व्यू में हमको जो फीचर नहीं दिखाई दे रहा है उसको हिडन लाइन से शो कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे जबकि सेक्शन व्यू में आप देख सकते हैं, सेक्शन व्यू में क्लियरली दिखा रखा है। ओके, 130 इस प्लेट की हाइट है, यहाँ पे दे रखी है 130 बाई 130, यहाँ क्लियर, यहाँ पे भी इसने दिखा दी 130 इस प्लेट की हाइट है। तो इस तरह से ये चीजें आपको, आपको हो गई क्लियर, ड्राइंग भी हो गई पूरी। कैसा लगा इस ड्राइंग में आपको? मैंने मेरी तरफ से बेटर एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, अगर अच्छा एक्सप्लेन किया है तो प्लीज कमेंट करके मेरे को बताइएगा, अपना फीडबैक दीजिए यार। ऐसी जो ड्राइंग है, मतलब इससे भी जो कॉम्प्लेक्स ड्राइंग्स हैं मैं वो लेके आऊंगा आप लोगों के लिए, अच्छे अच्छे प्रैक्टिस सेट्स लेके आऊंगा। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.